Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स शेयर करूंगी जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। फ्रेंड्स, हम जब भी कपड़े धोते हैं ना, कभी-कभी आप देखते होंगे उसकी शाइन चली जाती है और कपड़े बहुत अच्छे धुल के नहीं निकलते हैं। तो आपने क्या करना है, जब भी आप कपड़े वॉश करो ना, एल्यूमिनियम फॉइल, अगर आपके पास पुराना एल्यूमिनियम फॉइल पड़ा है तो आप उसे ले लो, नहीं तो नया है तो नया भी आप ले सकते हो। और इस एल्यूमिनियम फॉइल का हमें बॉल बना के ना इस कपड़े में मशीन में डाल देनी है। अब आप सोच रहे होंगे एल्यूमिनियम फॉइल को डालने से क्या होगा। फ्रेंड्स, एल्यूमिनियम फॉइल में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे कपड़े को ना बहुत अच्छे से क्लीन करती है, एकदम चमचमाता हुआ निकालती हैं। और ये बॉल्स ना फ्रेंड्स आप दो इसमें डाल दीजिए और ये कई बारी कई बार आप कपड़े धोते हैं ना तो उस पर यूज़ होगा। इसे आपको निकाल के फेंकना नहीं है। जब ये आप पाँच छः बार कपड़े वॉश कर लें तब आप इसे निकाल के फेंक सकते हैं। ये आजमाया हुआ टिप्स है फ्रेंड्स, कपड़े बहुत अच्छे वॉश होते हैं, एकदम चमचमाते हुए निकलते हैं। बस दो बॉल्स आप डाल दीजिए, फिर आप देखिए मैजिक, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी ये टिप्स। I hope ये टिप्स आप ज़रूर ट्राई करेंगे। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी दूसरी टिप्स कौन सी है। तो दूसरी टिप्स के लिए फ्रेंड्स हमें चाहिए बताशे। बताशे इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है और सभी इसको जानते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या करना है, इस रेमेडी के लिए ना हमें एक बोल में ले लेना है पानी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने पानी ले लिया है और उसमें मैं डाल दूँगी बताशा। अब बताशा डालते ही आप देखोगे इसमें छोटे छोटे बबल्स आने लगते हैं। तो आपने बस दो बताशे इसमें डाल देना है, ठीक है। अब इस बताशे को डालने के बाद फ्रेंड्स चार से पाँच सेकेंड्स बस रखना है, बहुत ज़्यादा इसे गलाना नहीं है, बस इतना ही रखना है कि जो ऊपर का पपड़ी है बस वो गल जाए, नीचे का ना गले, ठीक है। और उसके बाद में क्या करना है आपको फ्रेंड्स, इसको निकाल के दोनों बताशों को खा लेना है। और खाने के बाद क्या करना है, इसका जो पानी है ना उस पानी को भी हमें पी लेना है। अब आप सोचोगे बताशा खा के बताशे का पानी क्यों पीना है, क्या काम है। फ्रेंड्स क्या होता है, गर्मियों में ना हम सभी को एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, पेट में काफ़ी जलन होने लगती है, पेट में गर्मी सा होने लगता है। तो आप तीन से चार दिन जब इस रेमेडी को ट्राई करोगे ना, इस बताशे को पानी में सोख करके खाओगे और इस पानी को पियोगे तो आप देखोगे आपकी जो एसिडिटी की प्रॉब्लम है, जो पेट में गर्मी है या जो बेचैनी होती है, इंडाइजेशन होता है, वो सारी समस्या ना आपकी दूर हो जाएगी। अगर आपकी यूरिन में भी प्रॉब्लम है तो वो भी आपका इससे दूर हो जाएगा। तो ये टिप्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करना और इसमें कुछ भी नहीं लगना है। बताशा इजीली मार्केट में अवेलेबल है। तो आप इसे तीन से चार दिन जब भी आप, जब तक आपको रिलीफ ना लगे, चार से पाँच दिन में ही, मोस्टली तीन दिन में भी इसका असर आपको दिखाई दे देगा। तो ज़रूर आप इसे ट्राई कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा आ, मतलब यूज़फुल है ये। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स मेरी खीरे को लेकर। फ्रेंड्स खीरा भी गर्मियों में बहुत ज़्यादा खाया जाता है क्योंकि इसमें पानी की जो क्वांटिटी है ना वो बहुत ज़्यादा होती है और जितना आप खीरा खाओगे ना आपके शरीर में जो पानी की कमी है ना वो पूरी होती है। तो आप एज ए सैलड भी इसे खाते हो और एज ए आप इसको ऐसे भी खा सकते हो, काफ़ी टेस्टी लगता है जब हम इसमें नमक वगैरह मिलाते हैं। बट क्या होता है कभी-कभी क्या होता है जो खीरा होता है ना वो हम लेकर आते हैं वो कड़वा होता है। तो अब कड़वा होने के बाद क्या होता है हम सभी इसे डिस्कार्ड कर देते हैं, फेंक देते हैं। बट इसे फेंकने की बजाय हम ना इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मैं आज आपके साथ जो टिप शेयर करूँगी उससे ना कितना भी कड़वा खीरा हो ना आप एक बार ट्राई करके देखना, आपको बहुत उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो करना क्या है, खीरा आप जैसे भी खाते हैं, चाहे लंबाई में खा रहे हैं चाहे इस तरीके से गोल कट करके खा रहे हैं, आप इस तरीके से उसको कट कर लीजिए। और कट करने के बाद फ्रेंड्स आपने क्या करना है, दूध। तो इसके लिए हमें चाहिए दूध। अब दूध फ्रेंड्स गर्म नहीं होना चाहिए, दूध आपका ठंडा होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि गर्म दूध आप डालेंगे तो खीरा एकदम बेकार हो जाएगा। तो इसीलिए आपको ठंडा दूध ही इसमें इस्तेमाल करना है। अब ठंडा दूध ले लीजिए, फ्रिज से निकाल लीजिए या फिर नॉर्मल टेम्परेचर में अगर रखा हुआ है बाहर तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब आपने करना क्या है, अब खीरे को आपको इस तरीके से प्लेट में फैला लेना है जैसा कि मैंने फैलाया हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद आपने क्या करना है, तो मैं ले लूँगी ठंडा दूध, मैं फ्रिज में रखी हुई थी तो वही दूध मैं इसमें निकालूँगी। बहुत ज़्यादा दूध नहीं लगता है, बस दूध को आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल देना है, ठीक है। सारे खीरे में आपको इस दूध को डाल देना है। और दूध डालने के बाद फ्रेंड्स आपको ना दो चार मिनट के लिए इसको इस तरीके से छोड़ना है। और जब आप दूध डाल के छोड़ोगे ना तो इसकी जो भी कड़वापन है वो सारा दूध के साथ ना निकल जाएगा। और निकलने के बाद आपको क्या करना है, तीन चार मिनट तो ज़रूर रखना है। उसके बाद कड़वापन जब निकल जाएगा ना फिर आप इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए। और वॉश करने के बाद जैसे आप सैलेड में यूज़ करते हैं, जैसे आप खाना चाहते हैं वैसे आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। आजमाया हुआ तरीका है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है। तो फ्रेंड्स इस तरीके के छोटे छोटे जो टिप्स होते हैं फ्रेंड्स वो बहुत काम के होते हैं, हमारे बहुत काम आते हैं। देखिए हमारे इससे सामान की वेस्टेज नहीं होती, नहीं तो हम क्या करते हैं ना, खीरा कड़वा होता है तो हम इसे फेंक देते हैं। तो आज के बाद आप कभी भी कड़वे खीरे को ना फेंकें, इस तरीके से दूध डाल के ज़रूर ट्राई करना, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा और आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। टिप्स अगर पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें और इसे फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें ताकि ये टिप्स उनके लिए भी यूज़फुल हो सके। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे खाली दवाई का पत्ता लिया हुआ है।
ऐसे तो हम इसे फेंक देते हैं, बट आज मैं आपको दवाई के पत्ते का यूज़ बताऊंगी। फ्रेंड्स, होता क्या है, गैस का ऊपर का पोर्शन तो हम क्लीन कर लेते हैं, बट ये जो हमारा नॉब होता है ना, इसके किनारे किनारे आप देखते होंगे काफ़ी डर्ट और काफ़ी गंदगी जमी होती है। तो इसे क्लीन करने के लिए दवाई का ये पत्ता बहुत ज़्यादा काम आता है, क्योंकि ये ना काफ़ी शार्प होता है। तो जो इसके किनारे की होती है ना, जिसकी बहुत अच्छे से जितनी भी गंदगी है ना वो सब निकाल लेता है। और सिर्फ गैस का नॉब ही नहीं फ्रेंड्स, जो भी ऐसे एरिया है जहाँ पे आपको लग रहा है कि आपका हाथ नहीं पहुँच पाएगा, अच्छे से क्लीन नहीं कर पाएगा, वहाँ पे आप इस मेडिसिन के रैपर का इस्तेमाल कर सकते हो क्लीनिंग के लिए। तो है ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। तो इससे क्लीनिंग बहुत आसान हो जाती है और जो मैल अंदर तक घुसा होता है ना वो सारा मैल ना बहुत अच्छे से निकल आता है। तो है ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। तो आज के बाद आप भी ना गैस की क्लीनिंग क्लीनिंग जब भी करें ना, इस रैपर का इस्तेमाल ज़रूर करें और बिल्कुल भी रैपर को ना फेंकें। इस दवाई के रैपर का फ्रेंड्स और भी आगे इस्तेमाल मैं बताने वाली हूँ, तो ज़रूर देखिएगा। और कभी भी इस रैपर को ना ना फेंकें, आप इस तरीके से रख लीजिए और क्लीनिंग के लिए ना बहुत ज़्यादा ये काम आता है। तो चलिए देखते हैं अब मेडिकल इसी से रिलेटेड दूसरी टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स, आपको पता है जो दवाई के पत्ते होते हैं ना, इससे ना क्लीनिंग तो होती ही होती है, साथ ही साथ फ्रेंड्स किसी भी चीज़ की शार्पनेस अगर आपको बढ़ानी है ना, तो शार्पनेस को भी जो दवाई का पत्ता है ना बहुत अच्छे से बढ़ाता है। तो चलिए बताती हूँ कैसे इससे हम किस किस चीज़ की शार्पनेस को हम इससे बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, हम सभी अपने घर में नेल कटर का इस्तेमाल करते हैं, बट नेल कटर का इस्तेमाल करते करते क्या होता है, कभी-कभी नेल कटर की जो शार्पनेस है ना वो कम हो जाती है। तो इस तरीके से जो आप इसमें इस तरीके से कट करोगे ना, तो आप देखोगे जो आपका नेल कटर का शार्पनेस है ना वो काफ़ी तेज़ हो जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना। कभी भी इसकी धार कम हो जाए ना तो आप इस तरीके से करके देखना, आपकी जो धार है ना वो काफ़ी अच्छी हो जाती है, तेज़ हो जाती है। तो है ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। तो जिसे आप कबाड़ समझ के फेंक रहे थे उसका कितना अच्छा इस्तेमाल हो जाता है, आप ज़रूर ट्राई करके देखना। क्योंकि इसका जो पत्ता होता है फ्रेंड्स, तो कुछ अलग ही एलिमेंट से बनाया जाता है, जिससे कि ना ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से हमारी हो जाती हैं। अब चलिए देखते हैं इसी का अगला इस्तेमाल क्या होता है। फ्रेंड्स, क्या होता है, घर में पड़े सीज़र का भी धार अगर कम हो जाए ना तो उसकी धार भी आप इसको बहुत आसानी से बढ़ा सकते हो। आपने क्या करना है, इस तरीके से इसको बारीक बारीक कट करना है और बारीक बारीक कट करोगे ना तो आप देखोगे ऑटोमेटिक आपका जो सीज़र है ना उसकी जो धार है ना वो बहुत अच्छी हो जाती है। तो इस तरीके से छोटी छोटी टिप्स होती है फ्रेंड्स जो हमारे बहुत ज़्यादा काम आती हैं। तो कभी भी आप दवाई के पत्ते को फेंकने से पहले उसका इस तरीके से इस्तेमाल कर लीजिए, उसके बाद आप इसे फेंक सकते हैं। और इस तरीके से अपने पैसे की बचत भी कर सकते हो। तो आई होप आज की टिप्स आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स। अगर कहीं किसी पॉइंट पे आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें और अगर आपके पास कोई और अच्छी टिप्स है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें, मुझे अच्छा लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। मिलेंगे कल फिर न्यू वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखिए। And thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.